मोदी जी की, जिसमें उन्होंने कई बार कहा है साट साल, साट साल, साट साल में क्या किया देश ने, क्या हुआ देश में तो मैं आपको कुछ छीजे बताना चाहती हूँ जो हो सके तो ये आउडियो को जादा से जादा फॉरवर्ट कीजिएगा ताकि ये बाते, मोदी जी तक भी पहुँचे और उनके अंधभक्तों तक भी पहुँचे कि आखिर साट साल में क्या हुआ मैं कॉंग्रस का समर्थर नहीं करती लेकिन इसे एक इमानदार नागरिक होने के नाते सुनियेगा मोदी जी, साट साल, साट साल मत चिलाया करो देश और जनता को उल्लू मत समझो आप उस देश के प्रदान मंत्री हो जो देश तीन सो साल तक गुलाम रहा था जिस देश को अंग्रेजों ने लूट खसोट कर इस देश की बागडोर को कॉंग्रेस को सोपी थी खोन था, किसी गाउ में नल नहीं थे पूरे देश में मातर दस बान थे सीमाओं पे मातर कुछ सैनिक थे चार विमान थे, 20 टैंक थे देश की सीमाय चारों तरफ से खुली थी ख़जाना खाली था ऐसे बदहाल में हमारा हिंदुस्तान कॉंग्रेस को मिला था इन साथ सालों में कॉंग्रेस ने हिंदुस्तान में विश्व की सबसे बड़ी ताकत यनि सबसे बड़ी सेना तैयार की हजारों विमान, हजारों टैंक, लाखों फेक्टरिया लाखो गाओ में बिजली, हजारो बांधों का कंस्ट्रक्शन, लाखो किलोमेटर सरकों का निर्मान, परमानू बम, हर हाथ में फोन, हर घर में मोटर साइकल वाला मस्बूत देश इन साथ सालों में तयार करके दिया है कॉंग्रेस में भारत ने पिछले साथ सालों में तरकी भी बहुत किये, भूतपुर प्रदान मंत्रियों ने कई इतिहास रज़ दिये, जिसकी वज़े से भारत आज एशिया की दूसरी सबसे बड़ी ताकत है भारत दुनिया का सरवशे समीधान बन चुका है, भारत इशियाई खेलों में मेजबानी कर चुका है, भारत ने भागड़ा और रिहन जैसे बान भी बन चुके है देश भामा न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर का उटगाटन कर चुका है, देश में तारापूर परमानो बिजली घर शुरू हो चुका है, देश में कई दरजन, एम्स, आयाई टी, आयाई एमस और सेक्रो विश्व विध्याले खुल चुके, नहरू ने, नवरत ने कंपनिय इस्थापित कर दी गई है, कई सालों पहले भारतिय सेना ने पाकिस्तानी सैनिको को लाहूर के अंदर तक घुस कर मारा था, और लाहूर पर कबजा कर लिया था, पंडित नहरू पूर्टगाल से जीत कर गोवा को भारत में मिला चुके थे, नहरू जी ने इस रो यानी इं इसना ओ्लेंप दिया इस आ किसी अंदर दो के साथ भारत को सरेंडर कर चुका था, तब भारत में बैंकों की राष्ट्री एक करन हो चुका था, इंदिरा जी ने सिक्कीम को देश में जोड लिया था, देश अनाच के बारे में खत आत्म Eddy निर्भन निवहो चुका था, भा प्रधान मंत्री जी की शपत ले रहे थे तब तक भरत सरवादिक विदेश मुद्रा के कोश वाले प्रथम दस राष्ट्रों में शामिल हो चुका था। ये सब अबलबतिया देश ने मोदी के प्रधान मंत्री बनने से पहले हासिल कर ली थी। हर जागरूप नागरिक की तरह इस मैसेज को जादा से जादा गरूप तक पहुचाईए ताकि मोदी जी उनके जुमले गलत साबित हो सके। जी बार बार उनका पूछना के साट सालों में क्या हुआ तो उन्हें पता चल सके। और अंद भक्तों की आपकों से पट्टी उतर सके। जै हिंद, जै भारत।